Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और लारावेल की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि डेटाबेस के अंदर डाटा को सेव कैसे करवा सकते हैं H T M L form से। सो, ये हम स्क्रैच से करने वाले हैं, कोई पिछले H T M L form का या फिर डेटाबेस का रेफरेंस नहीं लेने वाले, बिल्कुल सब कुछ खुद से इसी वीडियो में करने वाले हैं। सो, सबसे पहले हमें एक H T M L form बनाना पड़ेगा view के अंदर, then हमें कंट्रोलर और Model बनाने पड़ेंगे, हमें routes बनाने हैं और डाटा को सेव करवाना है टेबल के अंदर। लास्ट में एक Interview Question पूछूंगा, इसको आप अटेम्प्ट कर लीजिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर अगर आप चाहो तो, अदरवाइज अगर आपको ना पता तो पढ़ जरूर लेना एटलीस्ट, ताकि आपके किसी इंटरव्यू के अंदर ये काम आ जाए। ये हमारे डेटाबेस का नाम है, जो आपको यहाँ पे डाटा दिख रहा है इसी टेबल के अंदर में आपको यहाँ पे बेसिकली फिफ्टीन रिकॉर्ड दिख रहे हैं, जो लास्ट एंट्री है वो फिफ्टीन है, आपको सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन ऐसे कुछ एंट्रीज मैं ऐड करके दिखाऊंगा। डेटाबेस का नाम मेरा ब्लॉग है, टेबल का नाम मेरा मेंबर्स है। सो, सबसे पहले हमें क्या चेक करना होता है, कॉन्फ़िगरेशन चेक करेंगे कि क्या हमारी कॉन्फ़िगरेशन हो चुकी है नहीं हुई है डेटाबेस की। आपको तीन चीज़ें चेक करनी है यहाँ पे, डेटाबेस नेम, यूज़र नेम और password. Database name blog, user name मेरा रूट है, आपका भी रूट ही होगा, चांसेस हैं अगर आपने चेंज ना करा हो तो। और डीबी पासवर्ड आपके केस केस के अंदर ब्लैंक हो सकता है, मैंने चेंज कर रखा है red red hat at the rate one two three के अंदर। अब हम क्या करते हैं, अब हम फॉर्म बनाते हैं। फॉर्म बनाने के लिए हमें view चाहिए और view के लिए हमें जाना पड़ेगा रिसोर्स view, और यहाँ पे एक फाइल बना देता हूँ ऐड मेंबर करके, add member dot blade dot P H P. यहाँ पे एक एच वन टैग लिखता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ ऐड मेंबर्स, और इसको फटाफट से एक फॉर्म बनाता हूँ। फॉर्म के अंदर मैं यहाँ पे मेथड डिफाइन करूँगा और मेथड का नाम मैं पोस्ट लूँगा। फील्ड्स में यहाँ पे तीन डिफाइन करूँगा, इसका होगा name, name let's say name ही है पहली वाली फील्ड का नाम, क्योंकि मैं सेम नाम से फील्ड रखूंगा, आप अलग भी रख सकते हो, नेम, ईमेल और address, right. I D automatically अपने आप ऐड हो जाएगी, हमें इसको ऐड करने की ज़रूरत है नहीं। Then इसके अंदर हम यहाँ पे लिखेंगे लिखेंगे प्लेस होल्डर, यहाँ पे लिखूंगा एंटर नेम, और यहाँ पे मैं बी आर टैग लगा दूंगा ताकि थोड़ा सा स्पेस बना रहे आने वाली फील्ड के अंदर। सो, दो और मैंने यहाँ पे कर दिए हैं। यहाँ पे रखूँगा मैं ईमेल एड, ईमेल नेम और लास्ट में रखूँगा एड्रेस, जैसे कि हमारे टेबल के कॉलम्स हैं। और यहाँ पे हम बटन बना देंगे, यहाँ पे लिखता हूँ मैं ऐड मेंबर और टाइप इसका सबमिट हो जाएगा, राइट। सो ये हो गया है। अब हम कंट्रोलर के ऊपर आते हैं। कंट्रोलर बनाएंगे सबसे पहले P H P artisan make controller, और कंट्रोलर का नाम मैं रखता हूँ यहाँ पे let's say members controller. Enter करूँगा, ये बन गया है। सबसे पहले हम जो एच टी एम एल वाला फॉर्म है इसी का राउट बना लेते हैं। सो, मैं जाऊँगा यहाँ पे route web dot P H P और यहाँ पे मैं राउट बनाऊँगा, राउट, और यहाँ पे लिखूँगा view और यहाँ पे मैं ऐड करूँगा ऐड, इसका यू आर एल हो गया, और ऐड मेंबर ये हमारा इसका view का नाम हो गया। सो, अब मैं इसमें जाता हूँ और यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ ऐड। फॉर्म हमारा बन गया है, that's great. इस फॉर्म के अंदर एक चीज़ मैं भूल गया था, वो होती है C S R F token add करना। ये भी हमारा ऐड हो गया, ग्रेट। Then अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर हमारे कंट्रोलर को इंपोर्ट करना है और उसके लिए भी हमें राउट बनाना है। सो, ये हमारा यहाँ पे हो गया ऐप के अंदर H T T P controller यहाँ पे। सो, सबसे पहले मैं इसके अंदर एक फंक्शन बनाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ ऐड डेटा नाम से कोई फंक्शन बना देता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ काम करूँगा, बट अभी के लिए मैं इसको ब्लैंक छोड़ सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ताकि पहले मैं इसके ऊपर राउट बना दूँ। और अब मैं यहाँ पे राउट बनाऊँगा, राउट पोस्ट राउट होने वाला है क्योंकि हम पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करेंगे। और यहाँ पे कर देता हूँ मैं ऐड ही कर लेता हूँ इसका नाम। और यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा मेरे कंट्रोलर को। सो मैं यहाँ पे लिखूँगा यूज़ ऐप, यहाँ पे लिखूँगा H T T P controllers, और कंट्रोलर्स के बाद में यहाँ पे कंट्रोलर्स के बाद में लिखूँगा यहाँ पे मेंबर्स कंट्रोलर, राइट। और अब मैं इसको यूज़ करूँगा as an second parameter of my post route colon colon class, और सेकंड पैरामीटर रहेगा इसके अंदर जो हमने इसके अंदर यहाँ पे ऐड करा है ऐड डाटा, ये राइट। सो यहाँ तक हमारा डन हो गया है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, आ, सबसे पहले हमें यहाँ पे जाके रिक्वेस्ट गेट करने के लिए फॉर्म से यहाँ पे रिक्वेस्ट पैरामीटर डिफाइन करना पड़ेगा। रिक्वेस्ट ये ऑब्जेक्ट है, एक्चुअली इंस्टेंस है H T T P request class का, और यहाँ पे लिखना है आपको डॉलर आर ई क्यू या फिर कोई भी पैरामीटर जो भी आपको ठीक लगे। और अब हमें Model भी बनाना है। सो सबसे पहले मैं Model बना लेता हूँ यहाँ पे, और Model बनाने के लिए हमारी कमांड सिमिलर ही होती है। तो यहाँ पे लिखेंगे P H P artisan make model, और Model नेम रहेगा मेरा मेंबर। क्यों? क्योंकि जो मेरे डेटाबेस के नाम के अंदर जो मेरी टेबल का नाम वो मेंबर्स है। टेबल हमेशा प्लूरल होती है और Model हमेशा सिंगुलर होता है with capital first letter. Enter कर देता हूँ, ये क्रिएट हो गया है। अब मैं यहाँ पे इसको इंपोर्ट करूँगा Model मेंबर से। सो यहाँ पे लिखूँगा मैं यूज़ app models member, right. और अब इस मेंबर का मैं न्यू इंस्टेंस क्रिएट कर लेता हूँ, data member equal to new member, right. Then मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, डॉलर मेंबर के अंदर हमारी तीन फील्ड हैं। सबसे पहले नेम है और दो फील्ड और आपको मैं बताता हूँ, तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा रिक्वेस्ट के अंदर नेम, दो फील्ड और हैं, यहाँ पे है ईमेल और ये कहाँ से आएगी, फॉर्म वाली ईमेल वाली जो फील्ड है। Then यहाँ पे एड्रेस और यहाँ पे मैं लिखूंगा address, right. So I think everything is fine and at the last हम लिखेंगे मेंबर सेव, ऑल राइट। तो बेसिकली आप अब यहाँ पे जब भी आप अब इस फॉर्म के अंदर डाटा को एंटर करोगे, I hope कोई मिस्टेक नहीं होगी पहले। सो, आपको एक एरर आएगी यहाँ पे, और वो एरर क्या होने वाली है मैं आपको बताऊंगा। देखो बाय डिफ़ॉल्ट लारावेल कहता है कि आपके पास हर एक टेबल के अंदर दो फील्ड होनी चाहिए, जैसे कि आईडी, नेम, ईमेल और एड्रेस है ना, वैसे ही क्रिएटेड एट और अपडेटेड एट होना होना चाहिए। बट हमने तो नहीं बनाए, तो उसको हम कैसे बाईपास कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं नेम एंटर करता हूँ, लेट से अनिल। अभी के लिए मेरे टेबल के अंदर डाटा है फिफ्टीन तक है रो के अंदर। ओके, सो मैं एक बार रिफ्रेश रिफ्रेश कर लेता हूँ। सो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है मेरे माइस्क्यूएल के साथ में। यहाँ पे सिक्सटीन्थ डाटा है अनिल, राइट। सो मैं यहाँ पे कुछ और डाटा डाल दूंगा। लेट से मैं यहाँ पे डालता हूँ seventh data Peter, Peter at test dot com, और ये रहते हैं यू एस ए में। लेट से ऐड करूँगा। जैसे मैंने इसको ऐड करा तो देखो इसने मुझे एक यहाँ पे एरर दे दिया। इसने बोला कि unknown column field update at, कि अपडेट एट इसको मिला ही नहीं, राइट। यहाँ पे जो होना चाहिए था, जो इसने फट अपने आप से सेंड करा, इसको डेटाबेस वाली फील्ड के अंदर मिला नहीं। तो इसके लिए हमें दो चीज़ें करनी पड़ती है। अब अपडेट ऐड के लिए बोल रहे हैं, जैसे हम अपडेट ऐड हम अगर रिजोल्व भी कर देते तो फिर हमें क्रिएट के लिए बोलेगा, एक एक फील्ड के लिए बोलता है। तो उसके लिए हमें दोनों दोनों फील्ड को हम चाहते नहीं है कि हमारी टेबल के अंदर वो ऐड हो। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे लिख सकते हो पब्लिक डॉलर टाइम स्टैम्प, इसको कर सकते हैं हम फॉल्स, राइट। और देखो जैसे ही हमारा अब डाटा स्टोर हो जाएगा उसके बाद मैं इसको वापस से रीडायरेक्ट कर दूंगा, return redirect on add, right, ताकि यहाँ पे हमें फिर से ऐड वाला पेज दिख जाए, अदरवाइज हमें ब्लैंक पेज दिखेगा, राइट। सो मैं एक बार के लिए फिर से यहाँ पे सेव कर रहा हूँ, वापस आ रहा हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ मिस्टर टिम।
और Tim at the rate test dot com and last में हम लिखेंगे यहाँ पे let's say Korea, इनकी कंट्री है, राइट। ऐड करूँगा तो आप देख सकते हो आप इसे घूम के यहीं पे आ गया है। और अब हम देखते हैं कि वो ऐड हुआ या नहीं हुआ जो मैं ऐड करना था। इसको मैं इग्नोर कर देता हूँ और अभी आप देख सकते हो मिस्टर टिम ऐड हो गया है। तो इस तरीके से आप एक नई एंट्री करवा सकते हो। सो सब ईजी है। कुछ क्वेश्चन हो तो मेरे से पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स के अंदर। यस, अब बात आती है Interview Question की। सो Interview Question ये है कि देखो हमने एक टेबल में डाटा सेव करा, आपको दो टेबल में डाटा सेव करना है एक साथ, तो आप किस तरीके से करोगे? लेट से मैं एम्प्लॉयज़ और मेंबर्स दोनों टेबल्स में डाटा सेव करना चाहता हूँ, तो आप किस तरीके से उसको सेव करोगे, क्या आपकी अप्रोच रहेगी, राइट। इंटरव्यूज़ के अंदर पूछ लिया जाता है कि अच्छा आप दो टेबल के अंदर डाटा सेव कैसे करवाओगे, आ, एक with the help of single model या फिर विदाउट सिंगल मॉडल, या भी कंडीशन में नहीं देता, आप डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि दो टेबल में डाटा कैसे सेव करवाओगे एक साथ। सो, ऐसे क्वेश्चंस का आंसर आपको आना चाहिए। So bye bye for a moment, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye.